Hello everyone, आज हम अपनी एक्सरसाइज 1.1 को आगे करेंगे। आज हम क्वेश्चन नंबर 5 से स्टार्ट करेंगे। Okay, what is in this question? List all the elements of the following sets. नीचे आपको कोई कुछ सेट्स दे रखे हैं, उसको आपको क्या करना है, उसके एलिमेंट्स को लिखना है। अब उसको जो हमने क्वेश्चन नंबर 3 में किया था उसमें डायरेक्ट पूछा हुआ था कि आपको उसको रोस्टर फॉर्म में चेंज करना था, बट इन्होंने यहाँ पर कैसे पूछा हुआ है, लिस्ट ऑल द एलिमेंट्स, उनके सारे एलिमेंट्स लिखो। That means ये सेट बिल्डर फॉर्म गिवन है और हमें किस में चेंज करना है, रोस्टर फॉर्म में। ओके, अब आपको फिर से वही रिकॉल करवा रही हूँ कि सेट बिल्डर फॉर्म में उसकी प्रॉपर्टी गिवन है और रोस्टर फॉर्म में हमें उसके एलिमेंट लिख, लिखने हैं जो कि यहाँ पर बोला हुआ है। Simple. Now first part A, कैसे रीड करते हैं इसको? A is the set of all x such that x is an odd natural number. अब क्या मतलब है इसका? आपको वो वाले एलिमेंट लिखने हैं, वो वाले नंबर्स लिखने हैं जो ऑड नेचुरल नंबर्स। सबसे पहले इस पर ध्यान देंगे, इसका मतलब क्या है, natural numbers that starts from 1। अब ऑड भी होने चाहिए। ऑड कौन से होते हैं? That is divisible by, that is not divisible by 2, जो कि 2 से डिविजिबल नहीं है, 1 से स्टार्ट हो रहे हैं और जो कि 2 से डिविजिबल नहीं है। तो कौन कौन से ऐसे नंबर हैं? अगर हम 1 से देखें तो 1 is my odd natural number. सबसे पहला एलिमेंट मुझे मिल गया 1। कौन सा एलिमेंट मिला? 1। तो जब हम इसके एलिमेंट्स को लिखेंगे तो हमारे पास पहला एलिमेंट आया 1 कॉमा, नेक्स्ट एलिमेंट क्या होगा जो ऑड नेचुरल नंबर है, that is 3, then 5, then 7, then 9। क्योंकि ऑड नेचुरल नंबर्स जो हैं कभी एंड नहीं होते हैं, इनफाइनाइट होते हैं, तो इसीलिए हमारी जो ये सीरीज़ आएगी, जो ये सेट आएगा जिसमें हमें एलिमेंट्स लिखना है, वो इनफाइनाइट सेट बनेगा। तो इनफाइनाइट सेट को हम कैसे इंडिकेट करेंगे? ये तो नहीं है कि हम सारे ऑड नंबर्स लिखते चले जाएंगे। कुछ एलिमेंट्स लिखने के बाद आपको क्या करना है, 3 डॉट्स डालने हैं। Okay, then curly bracket close. ये ध्यान रखना कि कभी भी जब भी आप सेट करते हैं, whether it is a set builder form, whether it is a roster form, आपको दोनों ही केसेस में जो ब्रैकेट्स लगाने होते हैं वो कर्ली ब्रैकेट्स ही लगाने होते हैं, आप कोई दूसरा ब्रैकेट यूज़ नहीं कर सकते हो। क्लियर? तो this is our first part. Now the second part, अब इसमें क्या लिखा हुआ है, B is a set of all x such that x is an integer. Now ध्यान दीजिए, अब हमने कौन सा ग्रुप उठाया है यहाँ पर? इंटीजर। कौन सा उठाया है? इंटीजर। ठीक है, इंटीजर क्या होता है? पहले अपने आप से क्वेश्चन पूछो कि इंटीजर्स कौन से होते हैं? Positive numbers, negative numbers including zero, जिनका डिनोमिनेटर वन होता है। इंटीजर क्या होते हैं? जिनका डिनोमिनेटर वन होता है। अब हमें रेंज दे रखे हैं, रेंज जब भी दे रखे होते हैं, जब लॉक किया होता है तो हमें क्या होता है, क्या कैसा सेट आता है? फाइनाइट सेट। कैसा मिलता है हमें? Finite set. अब देखो यहाँ ये जो रेंज दे रखी है, अगर हम नंबर लाइन पे इसको ड्रॉ करके देखें तो हमारे पास माइनस हाफ कहाँ लाई करेगा? जीरो की लेफ्ट हैंड साइड में, और यहाँ पे नाइन बाय टू मतलब फोर बाय फाइव। अब देखो यहाँ पर इक्वल टू का साइन नहीं है, मतलब नाइन बाय टू हमारा फोर पॉइंट फाइव है, इससे जो छोटे नंबर्स होंगे इसके बीच में कौन से होंगे? माइनस हाफ से आगे माइनस वन होता है। ठीक है, तो क्या हुआ, हमें तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की रेंज के बीच में इंटीजर्स देखने हैं, वो कौन कौन से हैं? सबसे पहला इंटीजर है ज़ीरो, उसके बाद है one, then two, then three and then four. Four point five से कम कौन कौन से इंटीजर है? माइनस हाफ से बड़े और फोर पॉइंट फाइव से छोटे। तो हमारे पास कौन कौन से इंटीजर्स आए इसमें? Zero, one, two, three and four. तो यहाँ पर जो हमारे पास आंसर आएगा इसका वो क्या आएगा? कौन कौन से एलिमेंट्स आएंगे? ज़ीरो आएगा, वन, टू, थ्री, फोर। सिर्फ हमें इंटीजर्स लिखने थे, इज दैट ओके? जो कि वन माइनस वन बाय टू और नाइन बाय टू के बीच में। तो जब हमने नंबर लाइन ड्रॉ करी तो हमें इंटीजर्स ऑटोमेटिकली मिल गए जिनका डिनोमिनेटर वन है। These are the rational numbers. Okay, so now the third part, C. C is the set of all x such that x is an integer. Again आपका यहाँ पर क्या फॉर्म हो रहा है? इंटीजर। इंटीजर फिर से वही सेम चीज़, हमारा कंसंट्रेशन कौन से नंबर्स पे होगा? नेगेटिव नंबर्स, पॉजिटिव नंबर्स जिनका डिनोमिनेटर वन है। अब हमें वो वाले एक्स ढूंढने हैं जिनका स्क्वायर लेस देन और इक्वल टू फोर होता है। अब देखिए आप नंबर लाइन पे यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर अगर मैं टू का स्क्वायर करूँगी, what will I get? Four. Two two ज़ा फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वो बड़ा हो गया, तो ये वाला एलिमेंट तो इसके अंदर आएगा नहीं। तो वो कौन से एक्स हैं जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं? एक तो टू है because टू टू ज़ा फोर, या बिकॉज यहाँ पर इक्वल टू का साइन है। अगर इक्वल टू का साइन नहीं होता सपोज, तो क्या हो जाता, फिर आप टू नहीं लेते हो, फिर हम वन लेते हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ पर इक्वल टू का साइन भी है तो हम क्या करेंगे, वी विल टेक टू इसका जो एक एलिमेंट होगा वो टू भी होगा, वन होगा, वन का स्क्वायर वन जो कि फोर से छोटा है, फिर ज़ीरो, ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो वो भी इससे छोटा है। Then ध्यान से देखिए माइनस वन, ठीक है, माइनस वन और माइनस टू, हम यहाँ पर क्या देखेंगे, अगर हम इसके बैक जाएंगे तो माइनस वन और माइनस टू भी इसके आ, इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं। क्यों? क्योंकि अगर माइनस वन का होल स्क्वायर आप करेंगे तो आपके पास क्या आंसर आएगा, वन। माइनस वन का होल स्क्वायर क्या होता है, वन, जो कि फोर से छोटा है, लेस देन और इक्वल टू फोर है, तो माइनस वन भी इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। इसके बाद हमने लिया माइनस टू, माइनस टू का होल स्क्वायर is four, जो कि फोर के बराबर है, तो बराबर वाली चीज़ भी लेनी है आपको। तो इसमें अगर हम और बैक जाएंगे माइनस थ्री, तो वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करेगा, क्योंकि माइनस थ्री का whole square is nine, which is less, which is not less than four. तो यहाँ पर कौन कौन से एलिमेंट्स हैं जो इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं? सबसे पहले नेगेटिव से शुरू करते हैं, minus two, minus one, zero, one and two. ये पांच एलिमेंट्स हैं जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। ये जो नंबर्स हैं वो इंटीजर्स भी हैं और इनका जो स्क्वायर है वो लेस देन और इक्वल टू फोर है। तो इसके जो एलिमेंट्स आएंगे वो ये आएंगे फाइनाइट। तो ये जो हमारा सी सेट है वो फाइनाइट सेट है, बी सेट जो है वो भी फाइनाइट है, बट ए जो है इनफाइनाइट, जहाँ पे डॉट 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 आ जाती है वो इनफाइनाइट सेट होते हैं। Now come to the last part, D part. यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, D is the set of all x such that x is a letter in the word loyal. Loyal के जो लेटर्स हैं उनको लिखना है हमें, इससे बाहर तो जाना नहीं है। अब आप फिर से याद करिए कि लास्ट वीडियोस में मैंने आपको क्या बताया था, जब कोई वर्ड आपका होता है, अगर वहाँ पर लेटर कोई रिपीट हो रहा है या कोई नंबर्स भी हैं, अगर वो रिपीट हो रहे हैं तो आप सेट के अंदर उसको एक बार ही लिखते हैं, दो बार नहीं लिखते हैं। तो यहाँ पर जो इसका आंसर आएगा आपका, that is, कौन कौन से लेटर्स आएंगे, सबसे पहले एल आएगा, कॉमा, क्योंकि एलिमेंट्स को हम कॉमा से डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो यहाँ पर भी हम एल के बाद कॉमा डालेंगे, फिर O, then Y, then A. अब जो लास्ट वाला एल है उसको नहीं लिखेंगे क्योंकि एल हम लिख चुके हैं। ओके, तो डी पार्ट जो है उसके एलिमेंट्स क्या हुए, L O Y A.
Now the fifth part, fifth part में देखिए क्या लिखा हुआ है। E is a set of all x such that x is a month of a year not having 31 days. आपको वो वाले मंथ इसमें लिखने हैं जिसमें 31 डेज नहीं है। अब आप लोगों को अच्छे से पता है कौन-कौन से ऐसे मंथ हैं जिसमें 31 डेज नहीं होते हैं। अगर हम जनवरी से स्टार्ट करें तो जनवरी में आपके 31 डेज होते हैं। Then February में आपके 28 या 29 डेज होते हैं, तो आपका पहला मंथ आ गया फेब्रुअरी। Then आगे अगर आप प्रोसीड करें मार्च, अप्रैल, इसके बाद अप्रैल, मार्च में आपके 31 डेज होते हैं तो उसको नहीं लिखेंगे। अप्रैल में आपके 30 डेज होते हैं, तब आ, आप इसी तरीके से आगे मूव ऑन करेंगे तो कौन-कौन से मंथ और आएंगे इसमें। अप्रैल के बाद कौन सा आएगा, then June, then September and the last one is November. Okay, ये आपके पूरे ईयर में जो मंथ है उसमें ये वाले मंथ जो हैं इसमें 31 डेज नहीं होते हैं। इन्होंने ये नहीं कहा कि 30 डेज वाले लिखो, इसीलिए हमने फेब्रुअरी को भी इंक्लूड किया है क्योंकि इसमें 28 या 29 होते हैं जिसमें 31 डेज नहीं है। इन्होंने सिंपल यही लिखा है कि 31 डेज नहीं होने चाहिए, चाहे उसमें 30 डेज हैं, चाहे 28 है, चाहे 29 है, कुछ भी है, you have to mention that month. तो इसीलिए इसमें फेब्रुअरी भी आएगा। Is it okay to all of you? Now next देखिए sixth part, F is the set, F is the set of all x such that x is a consonant. अब कॉन्सोनेंट्स क्या होते हैं? अल्फ़ाबेट्स में जब आप 26 अल्फ़ाबेट्स देखते हैं तो उसमें आपके 5 vowels and the remaining are the consonants. Okay, तो जो वॉवल्स नहीं हैं वो कॉन्सोनेंट्स हैं। In the English alphabet which precedes K, precedes मतलब के से पहले पहले आपको कॉन्सोनेंट्स लिखने हैं। तो आप जो इसमें लेटर स्टार्ट करेंगे वो ऑब्वियस सी बात है ए से चेक करना स्टार्ट करेंगे। जब आपने ए से स्टार्ट किया तो यहाँ पर कौन-कौन से लेटर्स आए आपके? ए, ए आपका वॉवल होता है तो उसको नहीं लिखेंगे। Then B, C, D, E, E again आपका वॉवल होता है उसको मेंशन नहीं करेंगे। F, G, H, I, I फिर से आपका वॉवल होता है उसको मेंशन नहीं करेंगे। जे, then के, के नहीं लिखना क्योंकि आपको जो लेटर्स इसमें लिखने हैं वो प्रीसीड्स के, के से पहले पहले, तो आपके यहाँ पर एलिमेंट्स जे पर ख़त्म हो जाएंगे। तो this is the elements जहाँ पर ये सारे कॉन्सोनेंट्स हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट के और के से पहले पहले। इस तरीके से इस क्वेश्चन में आपको एलिमेंट्स को मेंशन करना होता है।
और ये बेसिकली आपका है क्या, रोस्टर फॉर्म, जहाँ पर आप सेट बिल्डर फॉर्म को रोस्टर फॉर्म में चेंज कर रहे हो। That is our question number 5। Thank you everyone.